क्या आपने भी Axis Bluechip Fund में अपना इन्वेस्टमेंट किया है या फिर इन्वेस्टमेंट करने का प्लान कर रहे हैं, या फिर आप जानना चाहते हैं कि Axis Bluechip Fund इतना ज़्यादा अंडर परफॉर्म क्यों कर रहा है, तो ये वीडियो आपके लिए है। phronesis Investor Academy के इस ब्रांड न्यू वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में हम Axis Bluechip Fund का डिटेल रिव्यू करेंगे, जिससे कि हमें ये पता चलेगा कि क्या सही में ये फंड अंडर परफॉर्म कर रहा है, और अगर अंडर परफॉर्म कर रहा है तो क्यों कर रहा है। और अगर हमें ये पता चल जाता है कि फंड अंडर परफॉर्म क्यों कर रहा है, तो मोस्टली हमें काफ़ी अच्छा आइडिया मिल जाएगा कि फ्यूचर में हम इस फंड से किस तरह का परफॉर्मेंस एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अगर आप भी खुद से अपना इन्वेस्टमेंट करते हैं या फिर अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको अपना इन्वेस्टमेंट नॉलेज बढ़ाना होगा, और इसका एक बहुत ही अच्छा तरीका हो सकता है कि आप phronesis Investor Academy के youtube वीडियोस को रेगुलरली वॉच करें। तो अगर अभी तक आपने हमारा youtube चैनल Subscribe नहीं किया है तो जरूर Subscribe करें। सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि Axis Bluechip Fund का पास्ट में परफॉर्मेंस कैसा था और कब से ये फंड अंडर परफॉर्म कर रहा है और करंटली इस फंड का परफॉर्मेंस कैसा है। यहां पर आप Axis Bluechip Fund का रिटर्न्स चेक कर सकते हैं across 1 year, 3 year, 5 year and 10 year with respect to its benchmark on different dates. Like first date आप देखेंगे फर्स्ट जैन 2019, उस समय इस फंड का परफॉर्मेंस काफी अच्छा था अक्रॉस ऑल होराइजन्स। इस फंड ने अपने बेंचमार्क को बीट किया था। उसके बाद अगर आप नेक्स्ट ईयर देखें that is first Jan 2020, उस समय भी इस फंड का परफॉर्मेंस काफी अच्छा था। उसके बाद अगर आप इनका परफॉर्मेंस देखें थर्टी फर्स्ट मार्च 2020, ये वो पीरियड था जब because of corona pandemic stock markets में काफी बड़ा गिरावट आया था। यहाँ पे अगर आप लास्ट 1 ईयर का बेंचमार्क रिटर्न देखें उस समय का, तो बेंचमार्क ऑलमोस्ट 25% से गिरा था, जबकि ये फंड सिर्फ अबाउट 7% से गिरा था। तो उस समय भी फंड का परफॉर्मेंस काफी अच्छा था। अगेन नेक्स्ट ईयर अगर आप देखें फर्स्ट जैन 2021, तो वहां भी इस फंड का परफॉर्मेंस काफी अच्छा था। अक्रॉस ऑल होराइजन्स इस फंड ने अपने बेंचमार्क को अच्छे मार्जिन से बीट किया था। नाउ अगर आप इस फंड का परफॉर्मेंस देखें फर्स्ट फरवरी 2021, तो यहां से इस फंड का अंडर परफॉर्मेंस आपको क्लियरली दिखेगा। 1 ईयर होराइजन में ये फंड अपने बेंचमार्क को बीट नहीं कर पा रहा था। Next year that is third Jan 2022 को भी अगर आप इनका 1 ईयर का परफॉर्मेंस देखें तो वहां भी बेंचमार्क को बीट नहीं कर पा रहा था ये फंड। और उसके एक साल बाद that is second Jan 2023 में भी ये फंड अपने बेंचमार्क को बीट नहीं कर पा रहा था across 1 year and 3 year horizon.
और लेटेस्ट अगर आप परफॉर्मेंस देखें that is 14 Feb 2020, again 1 year और 3 ईयर में ये फंड अपने बेंचमार्क को बीट नहीं कर पा रहा है। इनफैक्ट यहाँ पे अगर आप इनका 5 ईयर और 10 ईयर का परफॉर्मेंस भी देखें तो ये बेंचमार्क के आसपास ही है। That is अगर ये फंड थोड़ा और अंडर परफॉर्म करता है तो आने वाले समय में इवन 5 ईयर और 10 ईयर होराइजन में भी इनका जो रिटर्न्स है वो बेंचमार्क से शायद कम हो जाएगा। अभी हमने जो डिटेल्स चेक किया है उससे ये क्वाइट क्लियर है कि Axis Bluechip Fund as compare to its benchmark पिछले कुछ समय से अंडर परफॉर्म कर रहा है। अब हमें जानना है कि लार्ज कैप कैटेगरी के जो दूसरे टॉप फंड्स हैं उसके मुकाबले इस फंड का परफॉर्मेंस कैसा है। यहां पर आप Axis Bluechip Fund का लेटेस्ट परफॉर्मेंस कंपेयर कर सकते हैं as compare to other top funds in large cap category. तो यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हैं कि as compare to these funds Axis Bluechip Fund काफी ज्यादा अंडर परफॉर्म कर रहा है। यहाँ पर आप इस फंड का risk and return parameters check कर सकते हैं। तो रिस्क वाइज तो यहाँ कोई मेजर कंसर्न नहीं है, अभी भी इसका अगर आप बीटा देखें तो कम है, लेकिन अगर आप इनका शार्प रेशियो एंड अल्फा देखें तो वहाँ पे प्रॉब्लम है। अक्रॉस 3 ईयर एंड 5 ईयर दोनों ही होराइजन्स में इनका शार्प रेशियो अच्छा नहीं है। That is ये फंड अच्छा रिस्क एडजस्टेड रिटर्न जनरेट नहीं कर पा रहा है। और साथ ही अगर आप अल्फा देखें तो 3 ईयर में इनका अल्फा निगेटिव हो चुका है और 5 ईयर होराइजन में भी अल्फा कोई खास अच्छा नहीं है। सो पास्ट परफॉर्मेंस वाइज पहले तो ये फंड काफ़ी अच्छा हुआ करता था, सालों तक काफ़ी अच्छा रिटर्न्स जनरेट किया है इस फंड ने, लेकिन रिसेंट टाइम्स में अगर आप इस फंड का परफॉर्मेंस कंपेयर करें विथ इट्स बेंचमार्क या फिर दूसरे top funds in large cap category, तो ऑफकोर्स इनका परफॉर्मेंस ऑलमोस्ट लास्ट 2 ईयर से अच्छा नहीं है। नाम इस फंड का डिटेल रिव्यू करेंगे, उससे ये क्लियरली पता चल जाएगा कि ये फंड अंडर परफॉर्म क्यों कर रहा है। यहां पर आप इस फंड का AUM, benchmark, expense ratio, portfolio price to earning, portfolio price to book, annual turnover और फंड मैनेजर डिटेल्स चेक कर सकते हैं। इस फंड का एक्सपेंस रेशियो कोई बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन इस फंड का पोर्टफोलियो प्राइस टू अर्निंग और portfolio price to book as compare to other funds ज़्यादा है। इसका मतलब ये हुआ कि ये fund growth style of investing को फॉलो करता है, that is very high growing companies में अपना इन्वेस्टमेंट करता है और इन वेरी हाई ग्रोथ कंपनीज का प्राइस टू अर्निंग या फिर प्राइस टू बुक काफी ज्यादा होता है। इस फंड को मैनेज करते हैं मिस्टर श्रेयस दिवालकर, जो कि काफी लंबे समय से दैट इज 2016 से इस फंड को मैनेज कर रहे हैं। तो ऑफकोर्स ये फंड फिलहाल अंडर परफॉर्म कर रहा है, लेकिन साथ ही पहले जो इस फंड का परफॉर्मेंस इतना ज़्यादा अच्छा था उसका क्रेडिट भी मिस्टर श्रेयस दिवालकर को ही जाता है। यहाँ पर आप इस फंड का एसेट एलोकेशन और मार्केट कैप एलोकेशन चेक कर सकते हैं।
तो एसेट एलोकेशन में आप क्लियरली देख सकते हैं कि इस फंड का इक्विटी में एक्सपोजर 87.4% के आसपास है, जबकि डेट या कैश में काफ़ी बड़ा एलोकेशन है एट अबाउट 12.6% का। जनरली इस तरह का बड़ा एलोकेशन डेट या कैश में आपको दूसरे फंड्स में देखने को नहीं मिलेगा। इक्विटी में रिलेटिवली कम एलोकेशन और कैश और डेट में रिलेटिवली बड़ा एलोकेशन ये शो करता है कि फंड मैनेजर को ऐसा लगता है कि स्टॉक मार्केट में करेक्शंस आएंगे, तो जब भी करेक्शंस आएगा तो उस समय फंड मैनेजर काफ़ी अच्छे वैल्यूएशंस पे अच्छे स्टॉक्स में अपना इन्वेस्टमेंट कर पाएंगे। लेकिन यहाँ पे ये सो कॉल्ड दो धारी तलवार होता है। अगर स्टॉक मार्केट नीचे गया तब तो अच्छा है, ये अच्छे वैल्यूएशंस पे स्टॉक्स को खरीद पाएंगे, लेकिन अगर स्टॉक मार्केट ऊपर जाता है तो यहाँ पे इनका इक्विटी एलोकेशन कम है, जिसके कारण ये फंड अंडर परफॉर्म करता रहेगा। इस फंड का अगर आप मार्केट कैप एलोकेशन देखें तो यहाँ पे लार्ज कैप के स्टॉक्स में एलोकेशन है 87% का, जबकि मिड कैप और स्मॉल कैप में एलोकेशन नहीं है। यहाँ पे हमने Axis Bluechip Fund के मार्केट कैप एलोकेशन का कंपैरिजन किया है with some other top funds of large cap category like Canara Robeco blue chip, ICICI blue chip and Kotak blue chip. तो यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हैं कि दूसरे फंड्स ने मिड कैप और स्मॉल कैप के स्टॉक्स में भी अच्छा एक्सपोजर लिया है, but surprisingly Axis blue chip का मिड कैप और स्मॉल कैप में एक्सपोजर नहीं है। लार्ज कैप कैटेगरी के फंड्स वैसे फंड्स होते हैं जो कि अपने टोटल एसेट का एटलीस्ट 80% लार्ज कैप के स्टॉक्स में इन्वेस्ट करते हैं, लेकिन जो रेस्ट 20% है वो लार्ज कैप, मिड कैप या स्मॉल कैप के स्टॉक्स में कहीं भी इन्वेस्ट कर सकते हैं। इसीलिए आपने देखा है कि जो दूसरे स्कीम्स हैं जिनका परफॉर्मेंस अच्छा रहा है उन्होंने मिड कैप और स्मॉल कैप के स्टॉक्स में भी अपना एक्सपोजर लिया है, जबकि surprisingly Axis Bluechip Fund ने मिड कैप और स्मॉल कैप के स्टॉक्स में एक्सपोजर नहीं लिया है। जब भी आप मिड कैप और स्मॉल कैप के स्टॉक्स में अपना इन्वेस्टमेंट करते हैं तो ऑफकोर्स वहां पे रिस्क तो बढ़ जाता है, लेकिन साथ ही अल्फा जनरेट करने के चांसेस भी बढ़ जाते हैं। यहाँ पर आप Axis Bluechip Fund का सेक्टर एलोकेशन चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे फाइनेंशियल सेक्टर में सबसे बड़ा एलोकेशन लिया है ऑलमोस्ट 38% का। उसके अलावा टेक, सर्विसेज, ऑटोमोबाइल और एनर्जी सेक्टर के स्टॉक्स में भी एक्सपोजर लिया गया है। सो ओवरऑल सेक्टर एलोकेशन में तो फिलहाल कोई प्रॉब्लम नहीं लगता है, क्योंकि अगर आप दूसरे फंड्स का भी सेक्टर एलोकेशन देखें तो मोस्टली उनका सेक्टर एलोकेशन इसी तरह का है, क्योंकि ये जो लार्ज कैप के फंड्स हैं वो अपना ज़्यादातर इन्वेस्टमेंट निफ्टी 50 के टॉप स्टॉक्स में ही करते हैं। यहाँ पर आप इस फंड का स्टॉक पोर्टफोलियो चेक कर सकते हैं, तो क्वालिटी ऑफ कंपनी वाइज कहीं भी आपको प्रॉब्लम नहीं लगेगा। लाइक ये सारी कंपनीज टॉप कंपनीज हैं, performance wise over the years इन्होंने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिया है। Like ICICI bank, HDFC bank, Bajaj finance, Infosys, Avenue Supermarts, TCS, Reliance, Kotak, उसके अलावा जो दूसरी कंपनीज भी हैं उसमें से ज़्यादातर कंपनीज काफ़ी अच्छी कंपनीज हैं। यहाँ पर आप इस फंड के स्टॉक पोर्टफोलियो के टॉप टेन होल्डिंग्स का डिटेल्स चेक कर सकते हैं, लाइक इन कंपनीज का price to earning ratio, asset percentage और वन ईयर का रिटर्न्स चेक कर सकते हैं। रिसेंट टाइम्स में हमने ये क्लियरली देखा है कि वैल्यू स्टॉक्स जिनका वैल्यूएशन रिलेटिवली कम है उनका परफॉर्मेंस ज़्यादा अच्छा रहा है, जबकि ग्रोथ स्टॉक्स जिनका वैल्यूएशन काफ़ी ज़्यादा रहता है उनका परफॉर्मेंस रिलेटिवली अच्छा नहीं रहा है। तो यहाँ पे ये जो डिटेल्स है उसे देखकर आपको क्लियरली ये पता चल जाएगा, क्योंकि लास्ट फ्यू ईयर्स से हमने देखा है कि फाइनेंशियल सेक्टर के स्टॉक्स का परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा है, लेकिन यहाँ पे अगर आप फाइनेंशियल सेक्टर के स्टॉक्स का परफॉर्मेंस देखें तो दो स्टॉक्स ऐसे हैं जिनका परफॉर्मेंस अच्छा नहीं है और इसका एक बहुत बड़ा रीज़न है कि इन दोनों स्टॉक्स का वैल्यूएशन ज़्यादा है। लाइक बजाज फाइनेंस का अगर आप परफॉर्मेंस देखें तो कंपनी तो बहुत अच्छी है लेकिन वैल्यूएशन ज़्यादा है, परफॉर्मेंस लास्ट वन ईयर में अच्छा नहीं रहा है। सिमिलरली कोटक महिंद्रा बैंक को भी देखें तो अगेन कंपनी बहुत अच्छी कंपनी है लेकिन वैल्यूएशन इनका भी रिलेटिवली ज़्यादा है और इनका भी परफॉर्मेंस अच्छा नहीं रहा है। और साथ ही अगर आप एवेन्यू सुपर मार्ट्स को देखें तो यहाँ पे इन्होंने 6.23% का एलोकेशन लिया हुआ है और इसका प्राइस टू अर्निंग रेशियो काफ़ी ज़्यादा है और लास्ट वन ईयर का रिटर्न भी देखें तो माइनस फिफ्टीन परसेंट का है। After this detail review of Axis Bluechip Fund काफ़ी हद तक हमें ये पता चल गया है कि ये फंड इतना ज़्यादा अंडर परफॉर्म क्यों कर रहा है। नंबर वन, अगर आप वैल्यूएशन देखें that is portfolio price to earning और पोर्टफोलियो प्राइस टू बुक, तो ये रिलेटिवली ज़्यादा है अगर आप दूसरे फंड से कंपेयर करें तो। तो यहाँ पे ये फंड पूरी तरह से ग्रोथ स्टाइल ऑफ इन्वेस्टिंग को फॉलो कर रहा है और ग्रोथ स्टॉक्स का परफॉर्मेंस अच्छा नहीं रहा है। नंबर सेकंड, अगर इनका आप एसेट एलोकेशन देखें तो यहाँ पे डेट और कैश में काफ़ी बड़ा एलोकेशन लिया है। नंबर थर्ड, अगर आप इनका मार्केट कैप एलोकेशन देखें तो वहाँ पे मिड कैप और स्मॉल कैप में एक्सपोजर नहीं लिया गया है, जबकि इनके पास ऑप्शन है कि अप टू 20% ये मिड कैप या स्मॉल कैप में एक्सपोजर ले सकते हैं। और नंबर फोर, हमने स्टॉक पोर्टफोलियो भी देखा इनका, तो वहाँ पे कुछ ऐसे स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट किया गया है, इनफैक्ट काफ़ी बड़ा एक्सपोजर लिया गया है जिनका वैल्यूएशन काफ़ी ज़्यादा है। ऑफकोर्स वो कंपनीज अच्छी हैं लेकिन वैल्यूएशन वाइज बहुत हाईली वैल्यूड है, दैट्स वाई उन कंपनीज का परफॉर्मेंस रिसेंट टाइम्स में अच्छा नहीं रहा है। नाउ हम जान लेते हैं कि इस फंड से हम फ्यूचर में किस तरह का परफॉर्मेंस एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो जिन रीजंस के कारण इस फंड का अंडर परफॉर्मेंस रहा है वही रीजंस हो सकते हैं जिसके कारण ये फंड का परफॉर्मेंस अच्छा आ सकता है फ्यूचर में। तो इस फंड का जो हमने एसेट एलोकेशन देखा तो वहाँ पे डेट और कैश का एलोकेशन काफ़ी ज़्यादा है। तो यहाँ पे अगर मार्केट गिरता है इन that case इनका जो इक्विटी में कम एक्सपोजर है वो इन्हें हेल्प करेगा और साथ ही ये अच्छे वैल्यूएशंस पे अपना इन्वेस्टमेंट कर पाएंगे।
साथ ही जो मार्केट कैप एलोकेशन है वहाँ पे मिड कैप और स्मॉल कैप में एलोकेशन नहीं लिया गया है। तो अगेन अगर मिड कैप और स्मॉल कैप के स्टॉक्स का परफॉर्मेंस अच्छा नहीं रहता है तो वो भी एक तरह से पॉजिटिव होगा इस फंड के लिए। इस फंड के साथ एक और बड़ा इशू है इनका स्टॉक पोर्टफोलियो। वहाँ पे हमने क्लियरली देखा था टॉप होल्डिंग्स में कि कुछ स्टॉक्स में काफ़ी बड़ा एक्सपोजर लिया गया है और उन स्टॉक्स का वैल्यूएशन काफ़ी ज़्यादा है। ऑफ कोर्स क्वालिटी वाइज वो कंपनीज काफ़ी अच्छी हैं, लेकिन इतना ज़्यादा ओवर वैल्यूड हैं कि शायद नियर फ्यूचर में हम उस तरह के स्टॉक से अच्छे परफॉर्मेंस की उम्मीद नहीं कर सकते हैं। So that's it in this video. I hope आप मुझसे एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे कि मैं आपको क्लियरली बोलूं कि इस फंड में बने रहें या फिर निकल जाएं। ऐसा हम नहीं कर सकते हैं क्योंकि हमारा चैनल एक एजुकेशनल चैनल है। तो इस वीडियो में जो भी हमने डिटेल्स प्रोवाइड किया है उसके आधार पे आप खुद डिसाइड कर सकते हैं या फिर आप अपने इन्वेस्टमेंट एडवाइजर से कंसल्ट कर सकते हैं। अगर आपका कोई इन्वेस्टमेंट रिलेटेड क्वेरी है तो आप हमारा एवरी सैटरडे 7:30 टू 8:30 पीएम का youtube लाइव स्ट्रीम ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो जरूर लाइक एंड शेयर करें और अगर अभी तक आपने हमारा youtube चैनल Subscribe नहीं किया है तो जरूर Subscribe करें। Thanks a lot for watching.